दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं बहुत ही डिलीशियस बिल्कुल नए तरह की पत्ता गोभी की सब्जी, जिसके आगे आपको चिकन पनीर भी फीकी लगेगी। ये सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक मीडियम साइज की पत्ता गोभी ली है। सबसे पहले हम इनके पत्तों को अलग कर लेंगे। तो इसके लिए चाकू लीजिए और पत्ता गोभी के डंठल वाले हिस्से की तरफ थोड़ा सा काट लीजिए, तो ये बहुत आसानी से निकल जाएंगे। इस तरह से हमें कुछ पत्तों को काट कर निकाल लेना है। और देखिए लगभग छः से सात पत्तों को हमने काट कर अलग कर ली है। ये जो बीच का पत्ता गोभी है ना, इनका इस्तेमाल भी हम सब्जी में करेंगे। तो चाकू लीजिए और चाकू से इनको इस तरह से काट लीजिए। इधर हमने कढ़ाई में दो गिलास पानी गर्म होने के लिए रख दी थी। पानी गर्म हो गया है तो इसमें हम ये कटा हुआ पत्ता गोभी डालेंगे, साथ में हम ये पत्ते भी डाल देंगे और इनको कवर करके चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे। पाँच मिनट हो गए हैं और देखिए पत्ते सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे और इनको ठंडा कर लेंगे। पत्तों को हमने एक प्लेट में अलग निकाल ली है और ये जो बीच वाला हिस्सा है ना, इनको हम काट लेंगे। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, इस तरह से मोटा-मोटा काट लेना है। पत्तों को हमने काट ली है, डंठल को अलग कर देते हैं। अब हमने मिक्सर जार ली है, इसमें हम ले रहे हैं प्याज। दो प्याज को हमने मोटा-मोटा काट कर ली है। इसी के साथ हम इसमें डाल रहे हैं पाँच से छः लहसुन की कलियां, दो हरी मिर्च और एक इंच अदरक के टुकड़े। इनको हम बिना पानी डाले दरदरा पीस लेंगे। दो से तीन चम्मच पेस्ट जार में छोड़कर बाकी का पेस्ट हमने बाउल में निकाल ली है। अब इसी जार में हम ये कटे हुए पत्ता गोभी डालेंगे और इनको भी दरदरा पीस लेंगे। इनको हमने बाउल में निकाल ली है। अब इसमें थोड़ी सी हल्दी, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा नमक डालेंगे और बाइंडिंग के लिए एक बड़ा चम्मच बेसन, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इनको मिला लेंगे। मिलाने के बाद देखिए पत्ते थोड़े अलग-अलग दिख रहे हैं, तो एक बड़ा चम्मच बेसन हम इसमें और डाल रहे हैं और इनको मिला ले रहे हैं। और देखिए इनको हमें इस तरह से ठीक रखना है। अब एक पत्ता लीजिए, इसे प्लेट के ऊपर रखिए, इसके बीच में एक से डेढ़ चम्मच ये पत्ता गोभी का मिश्रण रखिए और दोनों तरफ से पहले पत्तों को उठाते हुए इस तरह से फोल्ड कर लीजिए। उसके बाद दोनों किनारों से उठाते हुए इनको इस तरह से पैक कर लीजिए। किनारे के पत्तों को अच्छे से चिपका लीजिएगा, जिससे कि ये फ्राई करते समय खुले नहीं। बहुत आसान है इनको बनाना। एक और मैं बनाकर दिखाती हूँ। बस पत्ते के बीच में ये मिश्रण रखना है। इनको दो तरफ से फोल्ड करने के बाद ऊपर और नीचे की साइड से भी इस तरह से फोल्ड कर लेना है। इस तरह से इनमें पनीर जैसा चौकोर शेप आ जाएगा। देखने में भी ये बहुत अच्छे लगेंगे। तो सभी को बनाकर हमने तैयार कर ली है। अब गैस पर कढ़ाई रखेंगे। इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल। तेल गरम हो गया है तो इसमें हम ये एक एक करके पत्ता गोभी के पॉकेट डाल देंगे, जितना कि कढ़ाई में आ जाए, और इनको मीडियम आंच पर फ्राई करेंगे। एक तरफ से सीखने के बाद हम इनको दूसरी तरफ पलट लेंगे और दूसरे तरफ से भी हल्का ब्राउन होने तक सेक लेंगे। और देखिए तीन से चार मिनट का समय लगा है, दोनों तरफ से इनके ऊपर हल्का ब्राउन कलर आ गया है। तो अब हम इनको निकाल लेंगे। चाहे तो आप इन्हें स्टीम भी कर सकते हैं, फ्राई करके लेंगे तो सब्जी का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। इस तरह से सारे पत्तों को हमने फ्राई कर ली है। अब इसी तेल में हम डाल रहे हैं एक चम्मच जीरा, एक दालचीनी का टुकड़ा और दो पिंच हींग। हल्का भुन जाने पर हम इसमें दरदरा किया हुआ प्याज, अदरक, लहसुन, मिर्च डाल देंगे और इनको भून लेंगे। तब तक भूनेंगे जब तक कि इनका कलर हल्का ब्राउन ना हो जाए। हल्का ब्राउन हो जाने पर हम इसमें टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। यहाँ पर हमने एक टमाटर को पीस कर ले ली है। इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और मिलाने के बाद इसमें डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच भुना जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक छोटा चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इनको तब तक भुनेंगे जब तक कि मसालों से तेल अलग ना हो जाए और मसाले कढ़ाई न छोड़ने लगें। चार से पाँच मिनट का समय लगा है, मसालों से तेल अलग होने लगा है और ये कढ़ाई छोड़ने लगे हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी। यहाँ पर हमने डेढ़ कप पानी ली है। पानी आप अपने हिसाब से लीजिएगा। थोड़ी सी हम इसमें कसूरी मेथी डाल रहे हैं, इनका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और gravy में उबाल आने देंगे। जैसे ही इसमें उबाल आने लगे तो हम इसमें ये पत्ता गोभी के पीसेस डाल देंगे और इनको कवर करके दो से तीन मिनट तक पकाएंगे।
और दो मिनट पकाने के बाद ये लीजिए हमारी ये सब्जी बनकर तैयार हो गई है। इनको आप गर्मा-गर्म नान, पराठे या राइस के साथ सर्व करिए। ये पत्ता गोभी की सब्जी मुंह में घुल जाने वाली और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो दोस्तों, पत्ता गोभी की सब्जी तो आपने हजारों बार बनाई होगी, एक बार इस नए तरीके से बनाकर देखिए। आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आए और पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।